हेलो स्टूडेंट्स अपना गुद्कुल यूट्यूब चेनल पर फिर से आपका स्वागत है डियर स्टूडेंट्स मेरा नाम है लोकेंदर राजावत और आज हम पढ़ने वाले हैं हमारे नव उदे बेच जोकि क्लास एड का बेच है इसके चेप्टर नमबर वन जिसका ना उनके solutions देखने वाले हैं तो चलिए शुरू करते हैं तो हमारा जो 5th number question है वो है कि Name the property under multiplication यहां पर multiply कुछ numbers के दिये हैं हमारे को यह बताना कि कौन सी property का यूज करके multiplication किया गया है तो देखो हमने बहुत सारी properties पड़ी थी उन properties के मैंने concept videos आप लोगों के लिए अपलोड कर देखिए तभी आप लोगों को concept समझ में आएगा तभी आप यहां क्या कर सकते हो इन questions को solve कर सकते हो पहले इन questions को भी आप खुद करने का को सिस कीजिए उसके बाद में अगर नहीं आता है कि कुछी question में problem आती है तो आप यहां पे आके solution देख सकते हो तो चलिए सुरू करत है तो यहां आप लोगों को दिख रहा होगा कि हमने इस number को क्या किया है एक से multiply किया है और यहां भी इस number को एक से multiply किया है और एक से multiply करने पे result पे कोई भी impact नहीं पढ़ रहा है दोनों results बराबर ही आएंगे और कितने आएंगे minus 5 upon 4 minus 4 upon 5 तो यह मैंने एक property बताई थी आप लोगों को अगर याद हो आप लोगों ने अगर वीडियो देख लिया हो तो कि अगर किसी भी number को 1 से multiply किया जाता है तो result वही आता है और उस 1 को हम बोलते हैं multiplicative inverse तो यहां पर भी क्या हुआ है 1 as a multiplicative inverse क्या हुआ है यू जो है तो हम भोल देंगे है पर क्या property multiplication की 1 as a sorry मैंने गलत बोल दिया है one is not a multiplicative inverse one is a multiplicative identity तो वन को हम क्या बोलेंगे तो यहां पर क्या है one is a multiplicative identity तो इस वाली property का यूज करके यहां पर multiplication की अगया है अब यहां देखो इसको इससे multiply करो इसको इससे करो या इसको इससे करो दोनों का मतलब सेम ही तो है result है तो यह भी हमने एक property पढ़ी ती जिसमें order matter नहीं करता एको बी से multiply करो या बी को इससे multiply करो तो यह थी हमारी multiplication के लिए commutative property तो यहां पर क्या होगी commutative property यूज यह commutative property for multiplication commutative property के बारे में अगर आप लोगों ने पढ़ा होगा तो commutative property क्या होती थी addition के लिए भी valid होती थी तो for multiplication के लिए I hope यह चीज भी आप लोगों को समझें आ गई होगी उसके बाद में यहां देखो इस वाले नंबर के reciprocal को क्या किया है इससे multiply किया result कितना आया 1 आया तो हम लोगों ने इससे 1 to 4 तक के questions में भी इनको solve करने की कोशिस की थी तो यहां पर क्या होगा अगर किसी भी number के उसके reciprocal से multiply किया जाता है reciprocal को क्या बोला जाता है multiplicative inverse की बोला जाता है तो result कितना आ रहा है 1 तो यहां पर कुन सी property आ रही है कि 29 upon minus 19 is a multiplicative inverse या फिर reciprocal ठीक है of किसका reciprocal है 29 sorry minus 19 upon 29 तो यहां पर जो प्रोपर्टी यूज हो रही है multiplicative inverse या रेसिप्रोकल की property I hope यह तीनों आप लोगों को समझ में आ गए होगे अब हम देखते है question no.6 जो कि important question है इस type के other questions भी बनाए जा सकते है तो question को ध्यान से समनना कि multiply 6 upon 13 इन्हें by the reciprocal of minus 7 upon 16 यानि हमें इस number को इसके reciprocal से multiply करने है तो सबसे पहले हम एक ही काम करते हैं कि इसका reciprocal ही find कर लेते हैं तो सबसे पहले देखते हैं कि reciprocal of minus 7 upon 16 कितना होगा which is equal to 16 upon minus 7 फिर क्या बनेंगे according to the question according to question question के according क्या होगा कि 6 upon 13 और इसके reciprocal यानि कि 16 upon minus 7 इनका product में बताना है तो अगर कोई दोनों से divide हो रहे हैं तो देखलो otherwise simply multiply करने है तो 96 upon minus का 91 I hope आप लोगों कोई समझ में आ गई होगी तो यह हमारा क्या होगा final answer होगा 16,6 जा कितना होगा 96 हो जाएगा और 17 minus 7 करेंगे तो minus का 91 हो जाएगा तो इसको standard form में लिख सकते हो standard form में देखो इन दोनों में वैसे तो कोई common factor नहीं आ रहा है केवल जो denominator minus का है इसको plus का बना के लिख सकते हो तो कैसे बना होगे तो दोनों को क्या कर दो minus के बन से multiply कर दो इसको भी minus के बन से multiply कर दो क्योंकि हमने equivalent fraction के concept को समझा था वहाँ पर क्या किया था numerator denominator दोनों को अगर सेम नंबर से multiply करें तो उसको जो नया रहसनल नंबर या फिर fraction मिलेगा वो भी उसके equivalent होता है तो यह क्या हो जाएगा उपर minus का 96 हो जाएगा और नीचे plus का 91 हो जाएगा आप चाहो तो डायरेक्ट नीचे वाले minus को उपर लिख सकते उससे कोई भी फरक नहीं पड़ेगा इसके साथ है अब हम यह देखते हैं कि यह वाला question है 7 number question जिसके अंदर क्या है tell about property allows you to compute this this यहनि इन दोनों को multiply किया तो हमें बता ना कौन सी property यूज होगे तो हमने एक property पड़ी थी जिसके अंदर क्या पड़ा था कि 3 numbers को multiply किया जाए तो किसी भी 2 को पहले कर दो का multiply कर दो उससे कोई भी impact नहीं पड़ेगा तो यह जो property थी वो कहलाती थी associative property for multiplication property for multiplication यहाई इन दोनों को कर दिया एक रिजल्ट सेम मिलने वाला है तो यहाँ पर जो property यूज हो रही है तो यह जो प्रोपर्टी फोर मलटीप्लिकेशन उस्ते यही बोला था कि कौन सी property यूज होगे तो I hope यह चीज भी आप लोगों को समझ में आ गई होगी, इसे भी आप note कर लीजिए, इसी के साथ हमारा यह वाला lecture खतम होता है, जिसमें हमने NCRT की जो exercise 1.1 है, उसके 5 से लेके 7 तक के questions को discuss किया है, आने वाली lecture में हम लोग बाकी के बचेवे questions को भी पूरा solve कर लेंगे, इस bell icon को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे की आगे आने वाले सभी videos के notification आपको मिलते रहें, तब तक के लिए thank you